क्योंकि document Verification हो जाने के बाद इसका आगे का स्टेप क्या होता है बहुत लोगों को नहीं पता रहता है। दोस्तों इस वीडियो में आपको फुल डिटेल्स में बताने वाला हूं कि document Verification हो जाने के बाद का क्या स्टेप रहता है। तो आपको इस वीडियो में पूरा बने रहना है और पूरा डिटेल से आपको जानना है। बहुत लोगों का मन में document Verification को लेकर के यानी कि टेंशन रहता है कि यार हमारा document Verification कैसे होगा। तो आपको इस वीडियो में document Verification कैसे होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा, प्लस में document Verification में क्या क्या वहाँ पे जो Certificate लगता है वो भी मैं बताऊंगा, और document Verification हो जाने के बाद आपको क्या क्या स्टेप करना होता है, आगे क्या क्या स्टेप होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा और चैनल को प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हाँ, तो देखिए सबसे पहले हम शुरुआत से बात करते हैं, हमारा जो है नोटिफिकेशन निकलता है apprentice के लिए, हम उस apprenticeship में भर देते हैं। उसके बाद उस apprenticeship का जो है लगभग किसी का एक महीना, दो महीना, तीन महीना के बाद उसका मेरिट लिस्ट आता है। मेरिट लिस्ट में हमारे यहाँ पे मेन लिस्ट रहता है, प्लस में वेटिंग लिस्ट रहता है। तो वे देखिए मेन लिस्ट एक रहता है, उसके वेटिंग लिस्ट देखिए वन बाई टू रेशियो में तो वन बाई थ्री रेशियो में तो वन बाई फाइव रेशियो, यानी कि एक सीट पर कहीं कहीं दो लड़का को बुलाया जाता है, कहीं कहीं तीन लड़का को, कहीं कहीं पांच लड़का को बुलाया जाता है। हाँ, तो देखिए इस तरह से हमारा document Verification का मेरिट लिस्ट निकल जाता है। हम document Verification के लिए सारे करवाने जाते हैं, जिसका मेरिट लिस्ट में मेन लिस्ट में नाम रहता है वो भी जाते हैं, प्लस जिसका यहाँ पे वेटिंग लिस्ट में नाम है वो भी जाते हैं। उसके बाद देखिए इतना हम लोग document Verification करवाने जाएंगे तो document Verification जहाँ पे यानी कि हम लोग को दिया जाता है वहाँ पे हम लोग document Verification करवाने के लिए पहुँचते हैं। वहाँ पे सिंपली हम लोग को Aadhaar card, PAN card, bank का पासबुक, ये तीन चीज़ जरूरी होता है ले जाना हर document Verification में। उसके बाद आपको जो है जो फोटो वहाँ पे लगता है, कहीं कहीं दस फोटो लगता है, कहीं कहीं पाँच फोटो लगता है, ये हो गया। उसके बाद आपके पास टेंथ का मार्कशीट और टेंथ का Certificate. बहुत लोग पूछते हैं कि यार मेरे टेंथ का मार्कशीट और टेंथ का Certificate ये दोनों एक ही में है तो क्या मेरा चलेगा? तो हाँ बिल्कुल आपका चलेगा। बहुत सारा राइज का होता है कि उसका मार्कशीट और Certificate, मार्कशीट और Certificate दोनों एक ही में दिया जाता है। हाँ, तो आपको कोई दिक्कत नहीं, आपको वही वाला लेकर के जाना है। उसको आपको वहाँ पे iti का मार्कशीट और iti का Certificate लेकर के आना है। एक बात का आप लोग ध्यान रखिएगा कि अगर आपके पास ये चारों जो मैंने आपको बोला कि टेंथ का मार्कशीट, टेंथ का Certificate, टेंथ का मार्कशीट Certificate किसी राज्य में एक ही रहता है, तो आपके पास यानी कि हो होना चाहिए टेंथ का जो Certificate है और टेंथ का मार्कशीट ये होना चाहिए। हाँ, ये हो गया। उसके बाद आपके पास iti का मार्कशीट और iti का Certificate होना चाहिए। ये चार डॉक्यूमेंट बहुत ज़्यादा जरूरी है जी। अगर ये आपके पास नहीं रहेगा तो आपको वहाँ से हटाया भी जा सकता है। इतना हो गया। उसके बाद देखिए मेडिकल Certificate हर जोन, हर डिवीजन जहाँ से भी निकलता है apprentice, वहाँ पे आपको document Verification के टाइम वहाँ पे मेडिकल Certificate देना होता है, जो कि आप किसी भी डॉक्टर से बना सकते हैं जिसका एक रजिस्ट्रेशन नंबर हो, जो एमबीबीएस किया हुआ हो। हाँ, आप सरकारी प्राइवेट कहीं से भी बना सकते हैं। और देखिए बहुत जगह क्या होता है कि यहाँ पे मेडिकल Certificate में हॉस्पिटल में लोग जांच भी करते हैं, और बहुत जगह क्या होता है कि आप कुछ पैसा दे दीजिए 200-300, तो वो सिंपली आपका जितना भी सारा वहाँ पे लिखा रहता है, हाइट हो गया, आई हो गया, तो आपको सारा कुछ जो है वो आप ऑटोमेटिक लिख देते हैं। जैसे कि मैंने बनाया था, मेरा सारा कुछ वो अनुमान से ही लिख दिया था। हाँ, और देखिए यहाँ पे एक बात और मैं बताता हूँ कि अगर किन्हीं के यहाँ पे यानी कि ग्लास लगा हुआ है, चश्मा लगा हुआ है, तो आपको कोई का कोई दिक्कत नहीं है, कोई का कोई दिक्कत नहीं होगा, कोई कोई एक भी जरा प्रॉब्लम नहीं आएगा। हमारे सेट में भी लड़के चश्मा लगा करके काम कर रहे हैं, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाला है।
ये हो गया। उसके बाद बात करते हैं हम सेंट्रल कास्ट Certificate का। तो देखिए S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस का इसका सेंट्रल जो है रहता है गवर्नमेंट, उसका वहाँ पे Certificate लगता है। आप लोगों को अगर पता नहीं होगा तो देखिए जितना भी सारा apprentice निकलता है कहीं से भी, तो उसमें आपको सेंट्रल गवर्नमेंट का कास्ट Certificate मांगा जाता है। और यहाँ पे देखिए अगर document Verification के टाइम अगर आपके पास वो Certificate अगर नहीं है सेंट्रल लेवल का, तो बहुत ज़्यादा क्या होता है कि स्टेट लेवल वाला भी, भी चल जाता है, लेकिन आपको जो है Joining के टाइम वो जमा देना पड़ता है सेंट्रल गवर्नमेंट का का Certificate. इतना सारा जो डॉक्यूमेंट है ये आप लोग अपना साथ में लेकर के आते हैं, इसका ओरिजिनल और प्लस में इसका जेरोक्स कॉपी भी लेकर के जाते हैं। कहीं कहीं दो सेट भी मांगा जाता है, कहीं कहीं एक सेट। और प्लस में जिसे बहुत सारा कुछ कुछ डिवीजन में आने की एक डिक्लेरेशन फॉर्म निकाला जाता है। डिक्लेरेशन फॉर्म में वहाँ पे भरना पड़ता है, आपका नाम हो गया, ट्रेड हो गया, ये सब रोल नंबर हो गया, ये सब सारा कुछ ऐसा यानी कि apprenticeship इंडिया का जो पोर्टल होता है उसका रजिस्ट्रेशन नंबर भरना पड़ता है। और फिर फिलहाल यानी कि जो आप लोग Certificate वहाँ पे जमा दे रहे हैं वो सब वहाँ पे लिखना पड़ता है, फोटो चिपकाना पड़ता है, बस यही सिंपली आपको करना पड़ता है। ये डिक्लेरेशन फॉर्म आप लोग जमा करते हैं, कहीं कहीं मांगा जाता है। और देखिए यहाँ पे बहुत लोगों को यहाँ पे डाउट रहता है कि क्या यार हमारे यहाँ पे जो है कैरेक्टर Certificate में आता है, तो अभी देखिए फिलहाल जितना भी निकल रहा है उसमें से कहीं भी कैरेक्टर Certificate नहीं मांग रहा है, तो आप लोग कैरेक्टर Certificate लेके आने की आने की चिंता नहीं होइएगा, ठीक है। ये हो गया। और हाँ कहीं कहीं लगता है इसका कैरेक्टर Certificate, कहीं कहीं लगता है तो वो बोल देता है वहाँ नोटिफिकेशन में, जो document Verification का लिस्ट निकलता है ना उसके साथ ही अटैच करके वो निकाल देता है कि हाँ आपको कैरेक्टर Certificate भी लगने वाला है। तो आपको document Verification में ये सब सारा Certificate लगने वाला था जो कि मैंने आपको बता दिया। अब आगे इसका स्टेप क्या होता है वो आपको जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि document Verification हो जाने के बाद इसका आगे का स्टेप क्या होता है बहुत लोगों को नहीं पता रहता है। देखिए फर्स्ट स्टेप इसका कंप्लीट हो जाने के बाद हम आते हैं इसका सेकंड स्टेप में, जो कि हमारा होता है फाइनल Joining मेरिट लिस्ट, जो कि है किसी किसी जोन में, किसी किसी जोन में पंद्रह दिन में भी निकाला जाता है, बीस दिन में भी, एक महीना, किसी का दो महीना, किसी का तीन महीना भी लग सकता है। इस तरह से अपना डिपेंड करता है जोन पर, डिपार्टमेंट पर डिपेंड करता है। हाँ, तो आपका फाइनल Joining मेरिट लिस्ट आ जाएगा, तो आपको जिस डेट को बुलाया जाएगा उस डेट को आपको जाना रहता है वहाँ पे, जिस जगह पे आपको वहाँ पे के स्थान का नाम दिया रहता है ना वहाँ पे आप लोग आप लोगों को जाना पड़ता है। हाँ, आप लोग वहाँ पे जाएंगे, आपका वहाँ पे क्या होगा कि उस समय भी आपको कुछ Certificate मांगेंगे, और उस समय जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो रहता है वो तीन Certificate रहता है आपका। रहता है वहाँ पे आधार कार्ड, उसका पैन कार्ड, पैन कार्ड बहुत जरूरी है, आप लोग पैन कार्ड अपना बनवा करके रख लीजिएगा, बहुत जरूरी है। हाँ, आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक पासबुक। और हाँ, बैंक पासबुक में एक पिछला वीडियो में आपको बताया था, एक यानी कि भाई का मैंने अनुज भाई का इंटरव्यू लिया, उसमें आपको बताया कि उनका पेमेंट अभी तक नहीं आया, उनका पेमेंट रुक गया है। तो आप लोग भी वो सब गलती नहीं कीजिएगा। हाँ, उस वीडियो में आकर के आप लोग देख लीजिए पूरा, आपको पता चलेगा कि उनका क्या प्रॉब्लम था बैंक अकाउंट में। हाँ, तो आपको ये करना होगा कि आपको जो है अपना बैंक अकाउंट आपको तैयार रखना पड़ेगा, सारा कुछ अपडेटेड रखना पड़ेगा। हाँ, ये तीनों बहुत जरूरी है। और आपको आने की अपने साथ में कास्ट Certificate का यानी कि कोई मामला नहीं है इस समय Joining के टाइम, इस समय यानी कि आपका जो है मेडिकल Certificate Certificate का भी कोई ज़रूरत नहीं है।
उसके बाद यहाँ पे देखिए आपका जो है अपने साथ जो टेंथ का मार्कशीट और टेंथ का Certificate ले जाइएगा, iti का मार्कशीट और iti का Certificate ले जाइएगा। हाँ, ये सब यानी कि अपना एडिशनल तौर पर ले जाइएगा, अच्छा रहेगा, ठीक। तो गाइज अब आप जो है Joining करने के लिए वहाँ चले गए हैं, आप लोग Joining वहाँ करेंगे। उसके बाद आप जिस जोन से भरे हैं तो जिस डिवीजन से, उसके आसपास में पाँच दस किलोमीटर बीस किलोमीटर जो जो भी वर्कशॉप रहता है आपको वहाँ पे जाना होता है। जैसे वहाँ पे Joining करने के लिए आप लोग गए, Joining करने जाएंगे, उसको पाँच दस पंद्रह बीस ग्रुप में करके आप लोगों को प्रत्येक यानी कि डिफरेंट डिफरेंट वर्कशॉप में भेजा जाएगा। आप लोग का लिस्ट एक निकलेगा उतना लड़का का, जितना लड़का का आप लोग ग्रुप बनाया जाएगा, आप लोग उस लिस्ट लेकर के यानी कि एक समझ लिए वो आपका Joining लेटर रहेगा उस वर्कशॉप में। तो वो Joining लेटर लेकर के जाइएगा, आप उस वर्कशॉप में आप जमा कीजिएगा, जमा कीजिएगा। उसके बाद उस वर्कशॉप का जो रहेगा सीनियर यानी कि रहते हैं जो इस सब का काम करते हैं, वो आपका एक्सेप्ट करेंगे, वो साइन करेंगे। उसके बाद वो आपको यानी कि सारा सेक्शन बता देंगे कि हाँ आपको ये सेक्शन मिला है, आपको मैकेनिकल सेक्शन मिला है, आपको इलेक्ट्रिकल, आपको सिग्नल डिपार्टमेंट मिला है, आपको इसमें काम करना है, वही सारा कुछ बताएंगे। उसका बाद आपका नेक्स्ट डे से ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगा। और ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाने के बाद लगभग वही छः से दस दिन के बाद यानी कि लगभग आपका कॉन्ट्रैक्ट जनरेट होना स्टार्ट हो जाता है। जो एस्टेब्लिशमेंट आपका वैकेंसी निकाला रहता है वो आपका जो है कॉन्ट्रैक्ट स्टार्ट कर, कर देता है निकलवाने के लिए। हाँ, और कॉन्ट्रैक्ट साइन करने से पहले आपको देख लेना पड़ेगा अपना apprenticeship इंडिया में पोर्टल में कि आपका कहीं भी कुछ गलती है क्या। अगर गलती रहेगा तो आप लोग पहले सुधारवा करके रख लीजिएगा, अपने से सुधार लीजिएगा, अपडेट कर दीजिएगा प्रोफाइल को। हाँ, हंड्रेड परसेंट जो प्रोफाइल है उसको, क्योंकि अगर आप लोग अगर वो अपडेट नहीं कीजिएगा तो दिक्कत हो जाएगा फिर, ठीक है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट में फिर वही वाला आ जाएगा आपका। तो आप लोग कॉन्ट्रैक्ट जो साइन होगा उससे पहले आप लोग अपना प्रोफाइल जो अपडेट करके रख लीजिएगा। और हाँ, इसके बाद एक और वीडियो मैं आपको बता दूंगा, जिससे बहुत लोगों का क्या है कि आधार वेरिफिकेशन नहीं हो रहा है, बहुत लोगों का कॉन्ट्रैक्ट में यानी कि साइन हो गया और कुछ दिक्कत है, बहुत लोगों का apprenticeship इंडिया में यानी कि कुछ नाम उम एक अक्षर दो अक्षर सुधारवाना है, तो आप लोग कैसे करेंगे फुल प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ, क्योंकि चार पांच लड़का का मैंने ऑलरेडी ऑलरेडी करवा चुका हूँ, हाँ इसका सुधारवा चुका हूँ, तो आपको पता हो गया कि कैसे कैसे इसका क्या प्रोसेस है। तो देखिए कॉन्ट्रैक्ट साइन हो जाएगा, उसके बाद कोई दिक्कत नहीं रहेगा। उसके बाद लगभग एक दो महीना के बाद आपका स्टाइपेंड आ जाएगा। तो बस इसी तरह से आपका चलता रहेगा, एक साल का रहेगा। आप लोग एक साल कब कंप्लीट हो जाएगा, अभी हम लोग का दो महीना कब कंप्लीट हो गया कुछ पता नहीं चला। तो उसी तरह से सारा कुछ चलता रहेगा, मजा आएगा बहुत। शुरुआत में कुछ खराब आपको लग सकता है, बाकी उसके बाद जब आप लोग का आदत बन जाएगा उसके बाद आप लोग को बहुत मजा आएगा। हाँ, तो चलिए, हमें लगा कि आपको मतलब बता देते हैं कि शुरुआत से लेकर के क्या जर्नी रहता है। तो उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। चलिए मिलते हैं इसका नेक्स्ट वीडियो में जल्दी, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।